दूस्टों, बात करें तो मार्किट में, पिषले एक-दो साल में जो एक गलौता बर्न यहांपर सबसे तैजी से एवॉल्व हो है ना, वो है यहांपर आईकू. Aiku देखा जाए तो अभी इंडिया में सबसे नया brand कह सकते हैं youngest brand भी कह सकते हैं से ने हो, यंके कह सकते हैं से कि यहां पर काफी अच्छे तरीके से इंडिया में उसने वाल्व किया है और क्या एक रीजन है कि आईकू लगातर अच्छा परफॉर्म करना और इसका फ्यूजर यहाँ पर काफी अच्छा हो सकता है क्योंकि मैंने एक चीज देखिया आईकू में कि आईकू अपनी गल्तियों से सीखता है पहला फोन लॉंच किया, मार्केट से फीडबैक लिया, चीज़े सुधारी और अगला फोन निकाला अगले फोन को लॉंच किया, मार्केट को सुना, फिर निकाला और जब भी कोई कमधी मार्केट का पब्लिक फीडबैक लेती है और उस चीज को इंप्लिमेंट करती है न उसका सेक्सेस्वन होना तो है बनता है लेकिन पीछे की पूरी कहानी क्या चल रही है सब कुछ वीडियो के अंदर बात करते हैं पसंद है लेक करते हैं अगर आईकू के बारे में शुरुआती दिनों के बारे मने नहीं पता है तो 2019 में यहापर शुरू हुई थी और आईकू के बारे में बात की जाए तो यहाँ पर यह वीवो का पाट थी चाइना के अंदर जहां पर इसके फोन को वीवो आईकू नाम से निकाला जाता था कहने का बात यह कि यहां पर वीवो की एक और लाइन आरमती जहां पर एक हैवी स्पेक्ट वाला फोन यहां पर बेच रहे हैं लेकिन आप लोग को मालूमें कि इंटरनली तो सब बीबी के एक अपार्ट है अब मैं आपको इंबात दसा सकता हूं कि वीवो आईकू में उतना ही डिफरेंस है जितना ओपो रियल में वन प्लस में है यहां पर फोकस करती है एक स्टाइल वाले फेक्टर की उपर सेल्फी वाले की उपर आफ्लाइन बायर की उपर और हलका साथ जो में इस्ट्रीम कस्टमर होता है उसके उपर वहीं जो आईकू के अगर आप ब्रैंड परसेप्शन देखोगे वह एक ऐसा बना रख है आईकू 3 2020 के साफ से काफी सही फोन था वो सबसे अफोर्डेबल फोन था जो कि स्नैब ड्रागन 865 के साथ आये था और उस फोन को कंपनी ने लॉंच किया था लिगन शाद कंपनी किसमत ऐसी थी कि वह लॉंच हो उसके बाद लॉंच लग गया काफी सारी की चीज़े हुई इंडिया में लेकिन इस बीच में आईकू ने यहां पर काफी सही खांतिया वो था यहां पर पब्लिक फीडबेक को लेना और मैं ऐसे मन से ही नहीं बोल रहो एक्जेक्ली यहां पर हुआ था कि अगर आप आईकू 3 देखो और उसके बाद जो अगला फो रही थी आईकू 3 में वो सारी fix कर रहे था अपने आने वाले phones में एक्जांपल दू आईकू फोन को इंडिया में लांच ही आईकू UI के साथ आईकू यह थोड़ा से अच्छा था थोड़ा से गिमीगी भी लगता था थोड़ा से फ्लेश ही लगता था फीचर्स काफी अच चला ही नहीं और यह दिखके लगा कि उन्हें यहां पर इस चीज को दोबार से पीछे जाना चाहिए और लोग जिस चीज की डिमांड करते उसकी पीछे जाना चाहिए और यहां पर आईकू ने आईकू UI को डिच करके फंटच OS के पीछे गई और फंटच OS देख जा तो व कि अच्छा क्लीन एक्सपीरेंस यहां पर दे रहा है फंटच OS को हम मोस्ट इंप्रूवड यूई भी कह सकते क्योंकि काफी अच्छे तरीके से वाल हुआ है यह और वैसे ही चीज़ इन्हों ने यहां पर इंप्लिमेंट कर दी आईकू ने इसके साथ ही यहां पर सेन्टर तुमहें निया ब्रांड है और हर नया ब्रांड के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्दम सर्वस सेन्टर की होती है यहां पर वीवो के साथ पार्टनर्शिप कर के रहे हैं जो वीवो बहुत लंबे समय से उसके पास एक और ऑडरेडिडियर इसक्श्रविस नेट्वर तो यह कुछ चीज़ें यहां पर हो जाती है और इसी चीज़ नहीं है पर आईको को यहां पर ग्रो करने में कफ़िज़ा मत करी लेकिन इसके साथ दिमांड यह थे कि यहां पर आईको की सक्सेस का एक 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 एक्जेक्ली रीजन क्या है वन आफ दा की रीजन है कि जहां आक के समय में दूसरी कंपनिया दूसरे फीचर्स की उपर डिमेंस खेल रही है इन्हों ने अभी प्रॉसर वाली चीज़ को पकड़ रख और अगर आप आईको की पूरी आऊप को अनलैज करोवे तो आपको लगेगा कि जिस प्राइस रिंज में आते उस प्राइस रिज में जो बैस्ट पॉसिबल प्रॉसेसर है वो उनके अंदर देखने को में पर लेटेस्ट प्रॉसेसर के यूपर यह लोग काम करते हैं वो थीज यहां पर एक अच्छी को डाला और भी कई सारी नहीं नहीं चीज़े करी जो लोग को यहाँ पर पसंद है लोग यहाँ पर BMW Edition का फोन लेना चाहते थे और उस चीज़ को सही rate के अंदर यहाँ पर imply किया क्योंकि generally हमने देखा है कोई भी company अगर अपने special edition phone निकाल थी भली किसी car company के साथ निकाल ले नॉर्मल फोन से बहुत ज़्यादा महग हो जाता है आईकू ने यह चीज़ खेल के यहाँ पर एक सही प्रमोट निया है कि वो gaming phone है उन्होंने नॉर्मल फोन बना के प्रमोट किया ताकि नॉर्मल जनता भी ले ले और करेंगे उसके बाद वो अगला प्रोड़ यहां पर अपना टी डबलू एस एयर फोन वगरा निकालेगी आईकू ने ऐसे नहीं किया आईकू का देखा तो प्राइमरली फोकस यहां पर मोबाइल फोन बनाना है और मोबाइल फोन मी अगर वह अच्छा कर रहे तो वह चीज करके अगर कॉलिटी प्रोड़ यहां पर फोकस रखा है हाला कि आईकू ने भी कुछ एकसरी निकाले लेकिन वह गेमिंग वाले एकसरी वह उनका प्राइमरी नहीं है लेकिन जो प्राइमरी चीज उन्होंने मोबाइल फोन पकड़ रखी वह इसके साथ ही जबर जस्ती के जादा लॉंज ना करना भी समझदारी है कि अब आईकू वाले ऐसे नहीं कर रहे है कि दूसरे हफदे अपने नया फोन निकाल रहा है पुराने फोन जैसी स्पेसिफिकेशन चिपका रहे है ऐसा आईकू यहां पर बिलकुल नहीं कर रहा है और यह चीज इसके साथ काफी स इसके साथ ही बात यह तो अगर आप आईकू को ध्यान से देखोगे तो यहां पर लग रहा है कि यह लोग वन प्लस से हां पर कम्पीट करने की कोशिश करते हैं क्योंकि देखा जाए तो वन प्लस का क्राउड ऐस है जो यहां पर टैक एंथूस वाल था जिनको लेटेस उसके बाद वन प्लस में कलर ओए इस ऑक्सजन ओएस में घुस गया काफी सारी चीज़ें होई जैसे ओरेशन जो वन प्लस फैंस थे न वो काफी जादा निराज थे और उनको एक आल्टरनेटिव चाहिए था तो काफी सारे लोग ऐसे जो आहिको के पीछे गए क्योंकि अ नथिंग वाले कमाल दिखाते तो उस क्यों पर जाएंगे लेकिन अगर नथिंग वाले कमाल नहीं दिखा पाते तो आईको उनके लिए काफी अच्छा ऑप्शन यहाँ पर साबित हो सकता है तो यह एक चीज़ यहां पर रहती है तो हालाकि यह कुछ रीजन से जिनसे आई इवांटेज उनों ने लिया और अगर आप देखोगे फीचर्स प्राइस पॉंट यह सब तो वहां पर भी बहुत अच्छे तरीके से खेलें तो देखा तो ओरल आईको में पिछले कुछ सालों में इंप्रूब्मेंट वा है जहां 2020 में सर्फ एक मॉडल रिलीस किया था फ अब वो भी अच्छे 5G बेंड का सपोर्ट दे रहे है तो वहां पर भी इंप्रूब्मेंट ओवर आल देखा तो जो आईको है वो यहां पर काफ़ी अच्छे तरीके से खेल रही है और एसे फोंस दे रही है कई बार ऐसी चीज़े इलाके आती है जो लगता है कई बार मार आईको यहां पर विन कर रही है अटलीस्ट वो कस्टमर को सुन रहे है वो फीडबैक ले रहे हो फीडबैक को इंप्लिमेंट कर रहे है यह चीज़ आईको के साथ सबसे बढ़ाती है तो डेफिनिटल अगर किसी को एक सक्सेस्फुल मॉबाइल फोन कमतनी बनानी आज के सम अगर आपने फोन्स वगरा यूस करें तो आप लोग को अपनिया उपीनियान है वो नीचे कमेंट बता ना भूला वीडियो पसंद आप लाइक करो चैनल को सब्स्प्राइब करो थेंक दर खुड़ी तेख नहीं ही मैं आप तो नेक्स्ट वन में गुडबाई